गर्मा कोई पार्टी होई सेलिब्रेशन होई के होई गैट टुगेटर तेमा स्टार्टर खुबच महत्पनों भाग बचबे छे अने कहवाई चेने कि फर्स्ट इंप्रेशन इस दे लास्ट इंप्रेशन इटले की जो स्टार्टर खुबर सरस अने मजीधार होई तो सोना मा सुगंध भड़े तो आज आज आपने शेफ पासे शिक्वानाई श्री आब आज पे मजीधा स्टार्टर तो चालो सीधा पहुंचीजे ये शेफ पासे तो आपने आवी चुके अचे कीचिन फ्रोर पर अपनी साथी जुड़ाए गया अचे शेफ ब्राइन लुईज हलो शेफ दादा नमशकार केसे हो बस मजा शेफ सु वाद चाज तो कई कंदवा लुकमा बिल्कुल थोड़ा नया चीज थोड़ा नहीं स्टार्टर आज तो सबको पसंद है तो यह जो एकदम कॉमन स्राटले जो एकदम एजी है इसकी जो प्रदार्त है आपको इसली घर पर मिल जाते है तो शुरू करते हैं बेवी पांट से आपका करश्च पेपर है यहाँ पर को अखी काली मेरी कॉंडे कुटके इसका यह एक नमक यह है वाइप सब्सक्राइब कर दो पेपर आता है थोड़ा गालिक होता है धन्या इस प्रिंग अनियन यह प्यास जो है जो जो चिंजर और हरी मिल्च्री यह सामान चेह हम तो इसके समस्क पहले तो हम इसे डीप फ्राइब करिए हम को थोड़ा एक हलका से मिशन बनाया है कॉंड फ्लार अधर देशन ने कान कर लिया है थोड़ा प्रमान माशलरी तैयार करें इस डिप कर वांच इस बिल्कुल ऑक तो सबसे पहले तो इस पहले तो इस फिर खलका समन मंग मिलागे है हलका सवाइट टूपे पर रहे वह भी तो पर रहे यह जो अब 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 एक अब एक्स क आम ने बनाया है पार उस गर मिसमें चोड़ा है किस लरी हलका से कोटिंग जाए ज्यादा कोडिक ने चैए यह को तकर तक अब देखें़र जो तो इस बाटिक जो चोटेंगे जादा हैने एतली हमें जब बैंडिंग लिए चये जो अब ऑक तो एंब देल कर लेते हैं कि अधिए शॉल्ट न पेपर ने पहले को बिभी कान निया वो विस्कलरी वे भी मिक्स हो गया है तिक इसले इसमें इसमें प्रेपर दाला नहीं है कि अधिए आरेस्पी मां सॉल्ट न पेपर नुजी टेस्ट चे वधारे रहानु चे इतला माटे ज्रहें रामची चे बेबीकॉन सॉल्ट न पेपर चे अधिए अगनी प्रोसेश फ्रूर रशे अब इसकों फ्राइ करेंगे शेपर डिफ्राइ कर्वा माटे न कारण शूप चे यह बेबीकॉन थो डाढ़ा क्रिस्पी हो ना चाहिए इसलिए हमें हमें आख बैटर दिया है जो कॉन फ्रूर रह मैदे का थोड़ा क्रिस्पी चाहिए इस्टार जेतना क्रिस्पी हो उतना मजाई जाए ज़गा है करें नितलने सफनें ठीडने कहिंत अरो अरो डेल जाया है अविल्कु अगर थंदे तेल में यह को खालो कि अगरो तो फिर आपको ये क्रिस्पी पन नहागे वह उत्सुप्ट हो जाएगा तो बैठरी वे तब जायेगा पर एक जाये लेगा तक है तक फ्राइ होता है वह तेरे नानी आनी बाबावा तोनुपन ध्या राखो फुबच जरुवी शर्णी जब तक फ्राइ होता है हम इसका तरह गानिश तेहर करते है तक है हम ने दें हरी मेच हरी मेच को थोड़ा उपर से काट लेते को इसे सेंटर में एक श्रेटमार रधिए अब जिसको गुमा के दूसरे दरव से तुस्ट कर लेते है वैसे प्रेंग लेजा तरह भ्रेंग प्रिया से काट लेते हैं इसको बीच में काट लेते हैं अल्टा छुरी से इसको हम हल्काजा खीच लेते हैं हल्काजा खीच लेते हैं कि अवर शियों कि आप पैनु ये अप देखे जिस बोल में हमने थोड़ा बरफ लिया थोड़ा पानी दालिए सब्सक्राइब कर रविक आप शुक अब देखोर्ड़ा हुआ है और आपको एक जो गानिश के लिए बड़ी आसा ये तेहर हो जाएगा बेबी कॉन तेयर थे गया अचिश है यह भी बेबी कॉन हमारा तेहर हो गया तो हम इसे अभी दल करके इसे निकान देते हैं करण भी देकिश कोटिंग ज्यादा नहीं कोटिंग इसपर लेकिन जो कॉन फर मैदे के वज़े से हलका सखरी तो हो हो गया है जी ज़ी ज़ी जैसे एक पेपर टावल पर द्याल के जो एकसे से लेन निकाल देते हैं अभी इसके बाद में इसके जो मेन है इसको भी टॉस करेंगे पैन के अंदर यह पैन में थोड़ा तेल दालते हैं इसमें लगबग दो चमच लसन एक चमच लेगे हम अधरक देगे हम दो चमच चॉप कियावाब प्याज खलका से पकने देते हैं मेन यह है जो जाले के जाले का ब्रावद करना है यह जी जी जाले का ब्रावद करना है यह जी अधर आप को चाहिए तो और आप बढ़ा सकते हो आप की बेसिकली जैसा नमक के तरह यह आपके स्वाग पहे है यह तीक हूप अधर थो तो तमें यह युज करेशा को लेकिन इस वक्त हरी मिर्षी के थोड़ा पकाना जरूरी वहता है कि यह लसन पगया अब एक और जो पदार्त है यह जो काटा है यह आपको पसंद हो तो दाले यह ऑप्शनल है ठीक है मुझे पसंद है इसलिए मैं अपने रेसीपी दाल देता हूं तीन कलर का कैप्सिक में रेड यलो एंड घ्रीन हलका सॉड़ी करना जरूरी है इसको अब दाले हम अब आदा चमच्छ पिसा हुआ काली मेरे कैप्सिक हम तमेजी अप्शनल कायूचे तो आतरौनमाती कोई एक पन लाई शेकाई छेए बिलकुल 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 अब इसमें हम जो बेबी कॉन है वो दाल देते हैं यह थोड़ा सा स्प्रिंग अनियन यह थोड़ा सा कटा हुआ दनिया दाल के प्रफिस पर दनिया भी आपको अगर लगे तो थोड़ा एक्स्रा दाल सेटे कोई यह नहीं अब तो शेयर साओ से बिलकुल दो बूंद ज्यादा नहीं है इसे इसे मिला देते हैं और यह आपका बेवी कॉन सॉल्टन पेपन प्रफियार हुआ है अब इसे प्लेट कर लेगे हैं ठीक चाहिए यह देखिए जो कापसिकर ने दाला कितना रंग भी रंगी कलर दे रहा है इसा है हुआ है अब जैक करते हम पूस्परीं अनिए को कि जए शप्रिंगं सी तरुक्ति अज्ब प्रमा तेयार करें मैं एक प्रफियमा इस दरेक ट्रुक है किस तरह से करल हुआ है ठीक है उखिए तमारी पास तो रखिपी तो शीकी ज्याहे ऐखिए सुखली पन ज़ावरी थंदा पाणि में तली तो टू लाग राख्फाम आवे तू क्रिस्पी थे हैं आप पदाली थो आप कोई बीशार लो आप ले लो तो ट्रूबर बना के लिग दाल दो तो टू पाणि में जाया तो त्रूब चुछी हो जाते है जी थीक है जो नहीं थोड़ा सप्याज इह दाज़ी आपने और यह हमारा डिश्च हो है तो तयार है भी जी तो बेबी कॉन सॉल्ट अन पेपर तो तयार चुए याने तमें पर नॉट करी लो वेक रिकेब बेबी कॉन सॉल्ट अन पेपर बनावा माटे सव प्रतम बेबी कॉन मा मिठु मरी पाउडर जरुर मुजब कॉन फ्लोर मैदानी सलरी उमेरीने मिक्स करो त्यार भाद तेल मा डिप फ्राइ करो त्यार पची पैन मा बेटेबल स्पून अलिव ओल लैने तेमा बेटेबल स्पून लसन एक टेबल स्पून आदू बेटेबल स्पून डूंगडी उमेरीने सांतरी लो त्यार पची एक टेबल स्पून लेला मर्च्रा उमेरीने सांतरी लो हवे तेमा अर्धु बाउल त्रोणी कल्लर ना कैपसिकम्स अर्धी टी स्पून मरी पावडर उमेरी ने सांतर ता रहो। त्यार बाद एमा फ्राई करेला बेबी कॉन त्यार पची 2 टेबल स्पून लिली डुंगडी, 2 टेबल स्पून कोथ मीर, 2 ड्रोप सोया सॉस उमेरी ने मिक्स करीलो। हवे सविंग प्लेट मा एड करी ने लिली डुंगडी, लिला मर्चा थी गानिश करी सब करवू। तो त्यार छे बेबी कॉन सॉल्ट एन पेपर। तो शेफ है एक स्टार्टर तो सिखवाड़ी दीधू छे, और बीजू पन एक स्टार्टर बाकी छे, जे शिखी शू आप ब्रेक बाद। वेल्कम बैक टू आपनी रस्वय। शेफ पास एक स्टार्टर तो आपने शिख्या चे, हवे बीजू शू छे, टेपन जाने लेए, शेफ, बीजू स्टार्टर कही हूँ छे? विधाता, शेकंड शॉटर है, ये क्रिस्पी हनी चली पनेटो है, ये बेसिट है मैं जो लड़की है इसका फेवर्ट डिश है, इसलिए ये दिश आपको मैं ठीकाना चाहता हूँ इसमें हमें चाहिए पनेटो आलो, आलो जो लिए हमनें कच्छे आलो, हमें चाटना है कच इसे काटते आपको दिखा लिए इसे करकेश को थोड़ा फिंगर चिप से थोड़ा बड़ा कर लेते हैं ठीक है लब ये साइस होगा हो अब इसे उबा लेगे अब क्यूंकि हमने अलोडी हालो को अब आलो को दिखाए गए किसे फिनिश रहे है कैसे होता है इसे तैयार के शेत हैं कि गएजा जानावी को जैसे ऐकी को परनाश को देखा है आप से जन्यार करते हमाता है आपणी है जरुको पूल करते हैं टे पहला अलो नाखी नह इन पाख्षिऑ नाखी नाखनय क और पट्चिया निटीं चैशे अब भूदर जरुर ठीक जरुरी इसे 3 चमच लकररियों क्रिस्पी त् 이상 चमच रच्रोंकम क्यों रथे वायी ili मिलए त्री हमें थो ऐसे अभ草निक्स कर लेते हैं अब थोड़ा पाणी है रखमानी मिला है कि अब मिला देते हैं तेल को गरम के लिए और थीरे से इसको गरम तेल में छोड़ देते हैं कि अब देखे यह आलो अभी पग गए ठीक है क्रिस्पी हो चुक है इसे हम निकाल देते हैं कि अब शुकरी अब इसको अब इसको टॉस करेंगे यह पंड़ादे दे आ हुँआ और अब हम इस वॉक को लियाते हैं तो फिर से थोड़ा तेल दालते हैं इसमें यह थोड़ा हीट हो देते हैं अभी इसमें चाहिए हैं जालिक लसन दो चमच लसन लेते हैं सिर्फ आदा चमच अधरक इसे हम अभी पकाते हैं इस वक्त हल्का सा श्प्रेंग दिन दालता समें यह लसंग पगया हमारा यह टेमाटो केचप नहीं देड़ चमच टेमाटो केचप लिया में रेचली सॉस काचप लिया में रेचली सॉस अगर आप स्टीक आचा तो दाल सकेचप लिए थोड़ा स्वीड टेस्ट पन रहानों शेट थोड़ा सा थोड़ा सा थाम नामुरी सा दो बून स्वेसा जाले में अब इसे मिला देगे इसमें थोड़ा नमक थोड़ा वाइट पेपर के लग और आदी चमचीनी दाला है और यह रहा हनी जो में पर दाल पिर पहन है यह वनना हाफ स्पून मने हनी दाला है यह हलका मेटा स्वाद चाहिए, इसलिए मैंने से चली रदा हनी रदा है अब इसमें जो प्रेटो हैं भीक्स कर लेते हैं शेफ आमा स्टकर पंड लेदी चेह ने साते हनी पंड लेदूशे बिल्कुल यह हमने तायर किया एक वेजटिवल स्टॉक जो सब्जी गुबाल के स्टॉक बना खलका सा चाहिए खाली इसको कोटिंग के लिए कि अधार देखिए यह हमारा हाली चली पटेर तयार है और क्रिस्पी भी है तो अब यह से निकाल देते हम कर दो कर देखिए यह जो ग्लेज आया है जो शाइन आया है यह बिसिकली हानी के वज़े से आया है ठीक है इस पर एक सर्फ्प्रिंग अलियन प्लेन दाल कर देखिए यह ज्यादा में चुपाना नहीं है जी बिल्कुल यह हमारा दिश भी तैयार है थोड़ आप स्प्रिंग अनि उपर से स्प्रिंगल कर लेते हैं और यह डिश रड़ी हुआ यह भी ट्राइट कर देखिए जी बिल्कुल ट्राइतो करीश शेफ आज आजी बेस कर देखिए कॉल, बॉल पोटेटो, स्पाद अनुसार मिठुं उमेरी, एक ती स्पून मरी पावडर, त्रोंट टे बल्स्पून मैंडो, त्रोंट टे बल्स्पून कॉन फलोर उमेरी ने मिकस करो त्यार बाद तेल मा कॉट करेला बढ़ाकाना पिसिस ने डिप फ्राय करो त्यार पच्छी तेने डोस्ट करवा मातरे 2 टेबल स्पून तेल गरम करी, 1 टेबल स्पून लसन, 8 टेबल स्पून आदू, 2 टेबल स्पून लिली डुंगडी उमेरी ने सांथडीलो त्यार पच्छी तेमा बेटेबल स्पून टोमेटो कैचप, एक टीस्पून, रेट चिली सौस, बेड्रोप सोया सौस उमेरी ने मिक्स करी दो त्यार पात स्वाद अनुसार मिठू, एक टीस्पून, मरी पावडर, अर्धी टीस्पून खांड, बेटेबल स्पून मध, अने फ्राइ करेला बटाकाना पिसिस एड करी ने मिक्स करो त्यार पात तेमा जरूर मुझब, वेजिटेबल स्टॉक उमेरी ने मिक्स करी, सविंग प्लेट मा एड करी ने लिली डूंगडी थी गार्नेश करवू, अने सब करवू, तो तैयार छे हनी चिली पोटेटो तो शेफ पासे तो वान्गियों नो खजानो छेज, पन जो तमारी पासे पन वान्गियों नो पटारो होई, तो राहश्यानी जोवो छो, पहुंची जव अमारा शोमा, पन तेयाना माँचे नोट करीलो अमारू एड्रेस अने वाटसेप नमबर अमारू सरनामू छे, ETV News गुजराती आपनी रसोई, A101, Commerce House 5, Corporate Road, प्रहलाद नगर, अमदाबात 380-0051, अतफ़ा आप अमने वाटसेप पन करी शको छो, अमार वाटसेप नमबर छे, 99999-09463 तो शेफ है शिख्वया मजिदाज स्टाचर, अने जेम शेफ है जणाववियों कि आवतिकाले पन मजिदाज स्टाचर ते आपनाने शिखाडवाना छे, तो बस तेमनी पासे जे खजानों छे, वानकियों नो, अने आज 19 साथ है आवतिकाले फरी मड़ेशू, त्यां जाओ है जाओ है जाओ है